नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र शर्मा। लोकसभा चुनाव को लेकर देश में अब सरगर्मी बढ़ गई है। देश की तमाम राजनीतिक पार्टियां अब चुनावी मैदान में कूद चुकी हैं। rajasthan में लोकसभा चुनाव को लेकर Congress बड़ी सावधानी से रणनीति तैयार कर रही है। पिछले दो लोकसभा चुनाव में Congress का सुपड़ा साफ रहा। ऐसे में क्लीन स्वीप से बचने के लिए Congress अपने दिग्गज नेताओं को लोकसभा चुनाव लड़ाने पर विचार कर रही है। चर्चा है कि आधा दर्जन से अधिक दिग्गज नेता BJP की तर्ज पर लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। इधर टोंक में भी sachin pilot को लोकसभा चुनाव लड़ाने की मांग उठने लगी है। इससे पहले भी सियासी गलियारों में भी यही चर्चा हो रही थी कि पायलट को इस बार टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ाया जा सकता है। Congress लोकसभा चुनाव को लेकर सभी सीटों पर जाकर कार्यकर्ताओं से फीडबैक ले रही है। इसके अलावा चुनाव लड़ने वाले इच्छुक उम्मीदवारों के बायोडाटा भी लिए जा रहे हैं। रविवार को प्रदेश चुनाव समिति के सदस्य पूर्व मंत्री मुरारी लाल मीणा और Congress का ऑब्जर्वर महेश शर्मा समेत पदाधिकारी टोंक पहुंचे। इस दौरान जिला Congress कमेटी ने sachin pilot को टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की मांग उठाई। कार्यकर्ताओं ने कहा कि पायलट जिताऊ उम्मीदवार हैं, अगर वह चुनाव लड़ेंगे तो लोकसभा सीट से जीत हासिल करेंगे। कार्यकर्ताओं से फीडबैक लेने आए प्रदेश चुनाव समिति के सदस्य मुरारी लाल मीणा और Congress के ऑब्जर्वर शर्मा के समक्ष कार्यकर्ताओं ने पायलट को चुनाव लड़ाने की मांग उठाई। इस पर प्रभारी मीणा ने कहा कि sachin pilot राष्ट्रीय नेता हैं, उनका बड़ा जनाधार है, वह चुनाव लड़ भी सकते हैं और लड़ा भी सकते हैं। इधर टोंक में अब पायलट को लेकर लोकसभा का चुनाव लड़ाने की मांग तेज होने लगी है। sachin pilot को टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने के पीछे कार्यकर्ताओं का तर्क है कि यदि sachin pilot यहां से चुनाव लड़ेंगे तो उनका जीतना लगभग तय है, क्योंकि पायलट दो बार टोंक विधानसभा से विधायक रह चुके हैं। गुर्जर बाहुल क्षेत्र में पायलट की अच्छी पकड़ है। इसके अलावा मुस्लिम वोटर का भी पायलट को फायदा मिलेगा। वर्तमान में भाजपा के गुर्जर नेता के तौर पर सुखबीर सिंह जौनपुरिया सांसद हैं, लेकिन गुर्जर समाज में sachin pilot की गहरी पैठ है। इसका लोकसभा चुनाव में फायदा मिल सकता है। कार्यकर्ताओं के अनुसार टोंक सवाई माधोपुर के समीकरण sachin pilot के पक्ष में है। सियासी गलियारों में चर्चा है कि Congress अपने दिग्गज नेताओं को लोकसभा चुनाव में उतारने की तैयारी कर रही है। इसमें पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot को जोधपुर, govind singh dotasara को सीकर, बैतू विधायक हरीश चौधरी जैसलमेर, बाड़मेर से चुनाव मैदान में उतर सकते हैं। इसी तरह बीकानेर लोकसभा सीट से गोविंद राम मेघवाल के चुनाव लड़ने की चर्चा हो रही है। इसी तरह sachin pilot, भंवर तेजेंद्र और अशोक चांदना के नाम पर भी Congress दांव खेल सकती है। उधर भाजपा ने भी ऐलान कर दिया है कि अब की बार 400 पार और भाजपा खुद 370 सीट जीतेगी और एनडीए मिलकर 400 पार सीटें हासिल करेंगी। देखना होगा कि कौन सी पार्टी कितनी सीट इस चुनाव में लाती है। ऐसे में तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे inkhabar. धन्यवाद।